Hello everyone, welcome to my channel आज हम लोग solve करेंगे chapter 8 trigonometry class 10 math NCRT books की exercise 8.2 का question number 2 Choose the correct option and justify your choice तो यहाँ पर आपको कुछ question दे रखें और उनमें option दे रखा है, हमें क्या करना है उसमें से correct option चूज करना है उसके बाद अपने answer को justify भी करना है इसके पहले के question number 1 के हमने सारे ही पार्ट solve कर ली है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप वीडियो की description box में उसका link देख सकते हैं या आप channel में जाकर playlist में भी उन video को देख सकते हैं गैस channel पे नहीं हैं तो please channel को subscribe करना ना भूले, bell icon को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं daily ही वीडियो upload करती रहती हूँ और हम class 10 के complete syllabus को cover करेंगे तो यहाँ पर इसका first part हमें given है 2, 10, 30 degree upon में 1 plus 10 square 30 degree तो इनकी values हमें याद होनी चाहिए इनको हम लिखेंगे 2 10, 30 की value कितनी होती है 1 by root 3 upon में 1 plus 10, 30, then again हमें वहीं लिखना है 1 upon root 3 और इसके उपर यहाँ पर square लगा हुआ है तो हमें भी square लगा देना है यहाँ पर इनका product करेंगे तो 2, 1, 2 यहाँ 1 plus 1 का square 1 हो जाएगा और root 3 का square 3 हो जाता है मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि root की कोई भी value है उसका square करेंगे जो root होता है वो खतब हो जाता है root के अंदर की जो भी value हो बाहर आजाती है without root में यहाँ पर denominator ऐसा हम 1 लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर यह fraction value है इनको solve करने के लिए नीचे हमें कुछ denominator मानना पड़ेगा और इनका हमें LCM देंगे 2 upon root 3 3 और 1 का LCM 3 आएगा 1 से 3 डिवाइट करने पर 3 टाइम्स आएगा मिस उपर 3 का मल्टिप्लाई 3 बंजा 3 प्लस 3 से 3 1 टाइम्स उपर 1 का मल्टिप्लाई 2 रूट 3 3 में 1 एट करेंगे 4 4 by 3 यह 4 पार्ट में हो गए है यह यहाँ प्रोड़क्ट में जाएगा और यह यहाँ पर प्रोड़क्ट में जाएगा 2 multiplied 3 by root 3 multiply 4 2 से यह cancel हो सकता 2 बंजा 2 2 टूजा 4 3 अपार्ट 3 और प्रोड़क्ट में 2 है जैसा कि हम जानते हैं कि हमें answer में कभी भी नीचे root में value नहीं छोड़नी होती है तो हम उसको rationalize करते हैं तो rationalize के लिए क्या करते हैं कि जो भी नीचे root में value है उसको उपर नीचे हम multiply में लिख लेते हैं और दो time होते थे तो बीच वाले sign को हम change करके लिखते थे सपोस्थ अगर यहां पर लिखा होता root 2 plus root 6 तो उपर नीचे क्या हमें multiply करना होता था root 2 minus root 6 multiply करते थे यहां पर एक ही product है तो आपको क्या करना है कि उपर नीचे root 3 का multiply करना है यहां आप इसको एक तरीका और है ऐसे भी कर सकते हैं पहले आप first वाला तरीका देख लिजें जो ऐसा हम use करते हैं rationalization में यहां पर हमने 2 root 3 लिखा और हमने product किया किसका root 3 का उपर नीचे product कर लिया then यहां से कितना आ जाएगा यह 3 root 3 आ जाएगा और 2 है root 3 का multiply root 3 से करने पर कितना आएगा 3 आएगा इस 3 से इस 3 को हम cancel करनेंगे कितनी value आ गए root 3 by 2 आ गए अब हम देख रहे हैं कि इन सारे option में root 3 by 2 किसकी value है sin 60 की value होती है option a is correct इन्होंने कहा justify करिए अपने answer को तो हम यहां पर लिखेंगे because sin 60 degree is equal to root 3 by 2 तो इस तरह से आपको इस type के question को solve करना है अच्छा यह तो एक rationalization वाला तरीका हो गया था अगर हम इसको direct solve करना चाहते तो हम कैसे कर सकते थे यहां पर लिखा है 3 by root 3 और मैंने आपको बताय था कि जब भी हम same digit को divide कर रहे हैं और एक value without root में है और एक root में है same digit होने चाहिए तो root वाली value को अगर हम cancel करेंगे तो 1 हो जाएगा और जो without root वाली value थे उस पर root लग जाता है तो अगर हम direct यहां पर क्याटते तो यहां पर कित्ता होता root 3 होता यहां नीचे 1 हो जाता 2 से multiply करते तो यह वाला step हमारा आ जाता और हम उसको direct भी लिख सकते थे but rationalize करके दिखाएंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा question number 2 का second part हमें given है 1 minus 10 square 45 1 plus 10 square 45 degree इनकी value हमें evaluate करनी है तो यह हमें choose करना है कौन सा option correct है 1 minus 1045 की value 1 होती है इसका square करना है upon में 1 plus 1045 की value again वही 1 है इसका square 1 minus 1 का square 1 होगा upon में 1 plus 1 का square 1 1 से 1 subtract करने पर यहाँ पर 0 आएगा और upon में 2 है जबी उपर क्या होगा 0 होगा और नीचे कोई भी number है आपके पास non zero number तो हमेशा क्या होता है 0 ही होता है तो यहाँ पर 0 आगया और देख रहे हैं हमारा option कौन सा correct है यह correct है तो आपको लिखना है option D is correct और यहाँ पर आपको कुछ भी justify नहीं करना है क्योंकि यह director हमने जब solve किया है तो यह option सही आ रहा है पुरा हम solve करते हुए आ रहे हैं इसको question number 2 का third part है sign 2A is equal to 2 sign A is true when A is equal to इन में से कौन सा option correct होगा एक ही वो क्या value होगी जिसके लिए यह true होगा means both side क्या होगे equal होगे तो अगर हम check करेंगे यहाँ पर कि 0 अगर रख देते हैं तो इसका multiply यहाँ पर करने पर 2 के साथ यह भी 0 हो जाएगा sign 0 is equal to यहाँ पर 2 रखेंगे sign और यहाँ पर भी 0 तो sign 0 की value कितनी होती हम जानते हैं 0 होती है और यहाँ पर भी sign 0 0 हो जाएगा और 2 से multiply करने पर 0 हो जाएगा both side equal हो जाएगे और दूसरी value भी आप check कर सकते हैं सबोसर अगर हमने यहाँ पर रखा sign 2 और 30 रखा यहाँ पर is equal to 2 sign 30 कितना हो जाएगा यहाँ पर यह 60 डिगरी हो जाएगा 2 sign 30 sign 60 की value root 3 by 2 होती है 2 multiply sign 30 की value 1 by 2 cancel करेंगे यहाँ से कितना आ रहा है root 3 by 2 is equal to 1 क्या यह दोनों equal है यह true होगा नहीं यह equal नहीं है तो यह true नहीं है यह angle मतलब a के लिए 30 degree सही नहीं है इस relation के लिए आप बाकी दूसरे भी values को इसी तरह से put करेंगे और check कर लेंगे तो यहाँ हमें direct बस इतना ही लिखना है we know that sin 0 degree is equal to 0 होता है then option a is correct देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट 2 10 30 degree upon 1 minus 10 square 30 degree इन में से कौन सा option correct है तो values हम put करना है start करेंगे 2 10 30 की value कितनी होती है 1 by root 3 upon में 1 minus 10 30 की value again वही 1 upon root 3 और इसका square करना है क्योंकि यहाँ पे square लगा हुआ है multiply करेंगे 2 बंज़र 2 by root 3 upon में 1 minus 1 का square 1 हो जाएगा root 3 का square 3 हो जाएगा यहाँ denominator as a 1 दे लेंगे इसे हम further solve करेंगे 2 root 3 2 by root 3 upon में LCM देंगे 3 आ जाएगा 3 और 1 का LCM 3 1 से 3 3 times आएगा उपर 3 का multiply 3 से 3 1 times तो उपर 1 का multiply 1 बंज़र 1 2 by root 3 यहाँ 3 में से 1 सब्टाइट करेंगे तो 2 आएगा और upon में 3 हम जानते हैं कि यह वाला term यहाँ पर product में जाता है और यह वाला यहाँ product में जाता है 3 by root 3 एंसर इस तरह से हमें नहीं छोड़ना है root में नीचे हम value नहीं छोड़ेंगे इसको हम denominator को rationalize करेंगे कैसे rationalize करते हैं अगर एक हीट हम है तो उसको क्या करते हैं और नीचे उसका product कर देते है multiply तो यहाँ पर आएगा 3 root 3 upon में root 3 और root 3 का multiply करने पर 3 आ जाएगा 3 से 3 cancel हो जाएगा root 3 value आएगी अब देखते हैं कि जितने भी option है उसमें root 3 किसकी value होती है तो cause 60 की value root 3 नहीं है sin 60 की value root 3 by 2 होती हो यहाँ सिफ root 3 है 1060 की value root 3 होती है तो हमारा option C सही है option C is correct यहाँ पर आप इसको show कर सकते है because 1060 degree is equal to root 3 complete होते हैं आपके exercise 8.2 के question number 2 के सभी part वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजेगा share कीजेगा और channel पी नहीं है तो please channel को subscribe करना ना भूले next video में हम इनके आगे को question को solve करेंगे thanks for watching my video